Result कैसे बनेगा इसके बारे में भी यहाँ बताया गया है, देख सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों जिसका डर रहता है आखिर वही सब न्यूज हम लोग को देखने को मिल रहा है। राज्य के स्कूलों में बंद हो सकती है ऑफलाइन पढ़ाई। और दोस्तों ऑफलाइन पढ़ाई का बंद होने का मतलब ये है कि आपके school का बंद होना, ठीक है। और दोस्तों अगर school कॉलेज बंद होती है तो फिर क्या आगे एग्जामिनेशन हो सकता है फर्स्ट टर्म का या नहीं, इसके बारे में भी इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेगा। और दोस्तों अगर एग्जामिनेशन के लिए भी अगर कुछ नहीं निकाला जाता है तो फिर इसका Result कैसे तैयार किया जाएगा, इसके बारे में भी आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के इस तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक समझ लेते हैं कि आज के ये न्यूज़ पेपर में क्या खास आपके लिए बताया गया। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं क्या कहा गया है, राज्य के सरकारी और निजी स्कूलों में फिर से ऑनलाइन पढ़ाई जो होगा वो बंद होगी, यहाँ साफ साफ कहा गया है, ठीक है। बच्चों को ऑनलाइन क्लास और डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराया जाएगा। यानी दोस्तों आप सभी को जैसे पिछले बार में आप सभी को ऑनलाइन के माध्यम से और डिजिटल कंटेंट जो है व्हाट्सएप और टेलीग्राम के माध्यम से आप सभी को प्रोवाइड किया जा रहा था, उसी प्रकार से ये सिचुएशन अभी देखने को मिलेगा। कोरोना के तेजी से बढ़ते मामले को देखते हुए राज्य सरकार जनवरी के पहले सप्ताह में इस पर निर्णय लेगा, यानी इसी वीक में जो है आपका आपका डिसीजन हो जाएगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। वर्तमान में छठी और बारहवीं, छठी से लेकर बारहवीं तक के school खुले गए हैं, ठीक है। जो छात्र छात्रा आकर school में ऑफलाइन पढ़ाई करना चाहते हुए करते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से कोरोना का लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए school के छात्र छात्राओं के लिए बंद किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं साफ साफ लिखा गया है कि दिन ब दिन जो है कोविड का केसेस अभी लगातार बढ़ने देखने को मिल रहा है और इस पर कहीं ना कहीं पब्लिक का जो आम पब्लिक का है उसका लापरवाही का ही नतीजा है जो इतना ज्यादा सिचुएशन गंभीर होते जा रहा है, ठीक है। तो सरकार और सरकार मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को देखते हुए दसवीं बारहवीं के छात्र छात्राओं को school बुला सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि केवल और केवल एग्जामिनेशन को देखते हुए दसवीं और बारहवीं तक के छात्राओं को ही school बुलाया जा सकता है। वहीं दोस्तों अगर बात करें कि छठी, सातवीं और आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के छात्राओं के लिए ऑफलाइन पढ़ाई बंद किया जा सकता है। और कोरोना के मामले अगर बढ़ते हैं तो एहतियातन के लिए यानी आपका सुरक्षा के लिए आपका दसवीं और बारहवीं का भी ऑफलाइन पढ़ाई चालू किया जाएगा। ऑफलाइन पढ़ाई को बंद किया जाएगा और ऑनलाइन पढ़ाई चालू किया जाएगा। तो दोस्तों सिचुएशन काफी गंभीर है, इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट होगा कि आप सभी जो है कोविड का जो गाइडलाइन है उसका पालन कीजिए ताकि सिचुएशन फिर से नॉर्मल हो जाए और हम सभी आगे अच्छे से तैयारी कर पाए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आप सभी को लेकर बताया गया है क्या कि आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर संशय बरकरार। यानी दोस्तों अभी तक जो है संशय बरकरार है कि आप सभी को फर्स्ट टर्म का एग्जामिनेशन लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा। क्यों ऐसा कहा जा रहा है यहाँ पे आप देख सकते हैं, कोरोना के बढ़ते मामले से अब आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर संशय नजर आ रही है। सरकार एहतियातन परीक्षा के संचालन पर रोक लगा सकती है। जो कोविड का केसेस बढ़ रहे हैं जिस प्रकार से दिन ब दिन, सरकार जो है आपके सुरक्षा के लिए इस पर एग्जामिनेशन पर रोक लगा सकता है। स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग ने एक से 15 दिसंबर 2021 के बीच मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पहले टर्म की परीक्षा लेने की शेड्यूल जारी किया था, जबकि यहां आप देख सकते हैं जबकि 10 से 15 10 से 25 जनवरी के बीच आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा निर्धारित की थी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा क्या गया है, जबकि 10 10 से 15 जनवरी के बीच आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं के पहले टर्म की परीक्षा निर्धारित की गई थी। ये परीक्षाएं जो सभी जितने भी परीक्षाएं ये ओएमआर सीट पर लिया जाना था, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन था। इसके बावजूद झारखंड अकादमिक काउंसिल के अध्यक्ष के नहीं होने से अब तक इन परीक्षाओं का संचालन नहीं हो सका है। ठीक है दोस्तों, और ना ही निकट के भविष्य में इसके होने की संभावना दिख रहा है। काफ़ी ज़्यादा अभी सिचुएशन क्रिटिकल हो चुका है दोस्तों, क्योंकि अभी जो है कोविड का केसेस जो है लगातार बढ़ते जा रहे हैं, घटने का नाम नहीं है। और इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी कोविड के जो है जितने भी प्रोटोकॉल्स है उसका पालन कीजिए। और अगर ऐसा हो जाता है तो आप सभी का Result कैसे बनेगा इसके बारे में भी यहाँ बताया गया है। देख सकते हैं कि मंथली असेसमेंट के आधार पर जो है आप सभी का Result तैयार किया जाएगा। ठीक है, क्या कहा गया यहाँ पे कंप्लीटली सुन लीजिए। कोरोना की वजह से अगर आठवीं से बारहवीं तक के पहले टर्म की परीक्षा नहीं हुई और दूसरे टर्म की परीक्षा परिणाम के आधार पर Result तैयार किया जाएगा। मैट्रिक इंटरमीडिएट का दूसरा टर्म एक मई से पंद्रह मई के बीच होना है, जबकि आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं का जो है दूसरा टर्म की परीक्षा 10 से 25 जून के बीच होना है। ये परीक्षाएं लिखित होगी। अगर कोरोना काल के कारण यह परीक्षा प्रभावित होती है तो सितंबर, क्या लिखा गया दोस्तों, सितंबर 2021 से school में नौवीं ग्यारहवीं की क्लास चल रहे थे और उसी पर जो है उसी समय से आपका मंथली असेसमेंट लिया जा रहा है और उसी मंथली असेसमेंट के आधार पर आप सभी का Result तैयार किया जाएगा। School शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी मंथली असेसमेंट के अंक मंगवाए हैं। आप सभी को मालूम होगा कि बहुत सारे स्कूल्स में जो है अभी भी मंथली असेसमेंट लिया जा रहा है, हर मंथली वाइज लिया जा रहा है और उस पर जो मार्किंग बैठाया गया है उसे भी आप सभी का school कॉलेज से मांगा गया है और उसके आधार पर अगर सिचुएशन क्रिटिकल हो जाता है तो आपका मार्क्स उसके आधार पर ही दिया जाएगा। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट होगा कि जो भी बच्चे मंथली असेसमेंट अभी तक नहीं बनाए या सबमिट नहीं किए हैं, चाहे वो किसी भी क्लासेस के हो, वो सभी अपना रेडी रखें, क्योंकि अगर सिचुएशन क्रिटिकल हो जाता है तो हो सकता है कि आपका Result मंथली असेसमेंट के आधार पर बने। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज मंथली असेसमेंट को जो है आप लोग गंभीरता से लें और उस पर जल्द से जल्द आप सभी उसका बना के रख लें। और अगर मंथली असेसमेंट आपको नहीं मिलता है तो आप हमारे Telegram Channel पर विजिट कर सकते हैं। मैं वहां पर आज जो है सभी क्लासेस का मंथली असेसमेंट अपलोड कर दूंगा, ताकि आप सभी जो है अपना इस चीज को प्रोसेस को कंप्लीट कर लें जल्द से जल्द। ठीक है, तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं क्लास सभी क्लासेस का वीडियोस लाऊं तो नीचे कमेंट करके बताइएगा किस तरह के वीडियोस आपको चाहिए। अब रेगुलर जो है आप सभी को स्पेशल वीडियोस इस चैनल के माध्यम से मिलते रहेंगे। तब तक दोस्तों अपने आप को स्वस्थ रखिए, कोविड के नियम का पालन कीजिए और घर के लोगों को भी स्वस्थ रखिए, खुश रखिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।